प्रेना कितना बोलती है यार, दो मिनट की रेमिडी को दस मिनट में एक्स्प्रेइन करती है, आपको भी ऐसा लगता है ना, मज़े मालू है आपका ऐसा लगता है, देखिए अगर आप यह सोचते हैं कि चार पांच चीजों को मिला लेने से रेमिडी बन जाती है और उसके अ जाप दे रहे हूं कि थाटलेस्नेस में आप जो भी पोटेंट चीज भी इस्तमाल करेंगे और थाटफुली अगर सिंपल सी चीज का इस्तमाल करेंगे तो वह भी आपको मैगनेफसेंट रिजाल्स दे सकते हैं, इसलिए मैं जो सिंपल सी रेमिडी आपके साथ शेर करती तो आपको समझ में आया है कि थाटफुली रेमेडीस को ट्राय करना है तो वह थाट पूरी वीडियो को देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, तो हेर ग्रोथ तो निष्टित है, I promise you कि आपकी हेर ग्रोथ होगी और बहुत ही बीटिफुल होगी, तो पूरी वीडियो को दे अगर चानल पर आपका पहली बार रहा है तो मेरा नाम प्रेणा, चानल का नाम प्रीती प्रेणा हफते में तीन दिन ले कर बहतरीं DIY रेमेडीस में अपर रहा हूं, जिनने यूस करके मेरा परिवार का खुश है, तो आप भी मेरे खुशाल परिवार का हिस्सा बन सकते है क्लिक कर दीजिए उसकी बगल में जो बेल ऐकन है उसे भी क्लिक कर लीजिए ताकि नेक्स ताइम जब मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए डोंट वरी कोई बेल नहीं बजेगी सिरफ यूट्यूब के आपका अप है इसमें प्रिती परेना चा चालेंज कि आपके बाल बढ़ जाए ओवर नाइट तो प्लीज बी राशनल और ध्यान से चूज कीजिए आप क्या चीज देख रहे हैं और किस पर विश्वास कर रहे हैं ग्रोथ ग्राजली होती है और सिरफ दो चीज़े चाहिए नाट इस कंसिस्टेंसी और पेशन्स अ कर चकी हूँ आप सभी रेमेडी फॉलो कर सकते हैं प्रोवाइड एक साथ नहीं मैं आपको हमेशा कहते हूं कि एक रेमेडी को दो से तीन महीने अराम से इत्मिनान से ट्राइ कीजे डेली नहीं जैसा वीडियो में बताया गया हो वैसा ही आपको इस्तिमाल करना है और ग्र आपको क्या चीज के अवैलेबिलिटी आसानी से हो रही है आप क्या चीज अराम से कर सकते हैं इसके बेसिस पर अपनी रेमेडी को चूज कीजे और दन दो इत फो यॉर्सेल रेगिलरली डोंट गेट कन्फूज कि क्या करे और क्या नहीं करे आज की जो रेमेडी है बहुत रहती सिंपल है आलसी से आलसी आदमी या और अवरत कर सकती है कोई परेशानी नहीं है कोई सायट इफेक नहीं है it is very very potent नव अट नीज तो बैत करते है है पेशनी करना है झाम एक्टिन दिन मतलब यहां पर है हथ्टे में 3 दिन जह मैं मैक्सिम्म तीन करना है minimum सर्देया न तो दो बार तो आपको करना ही पड़ेगा to have the best of results for yourself इसके लिए आपको चाहिए number one milk दूद बालों में जिहां देखे दूद में होता है protein content जो के आपके बालों के लिए बहुत amazing है keratin treatment आप कराते हैं प्रोटीन deposition ही आपके बालों में किया जाता है however यहां पर हम growth के लिए कर रहे हैं इसलिए हमारा focus जो होगा वो हमारी roots होंगी length पर भी आप कर सकते हैं absolutely no problem so milk अगर raw है तो बहुत बढ़िया otherwise उबला हुआ भी ले सकते हैं please don't make a fuss मम्मी दूद क्यों उबाल दिया raw है तो बढ़िया otherwise आप उबला हुआ दूद ले सकते हैं now कितना दूद लेना है देखिए आपको पूरा का पूरा करना है और अपनी लेंद भी कवर करनी है तो इस हिसाब से आप दूद ऊपर नीचे कर सकते हैं मैंने यहां पर half mug of milk लिया है इसको मैंने अवन में एक मिनट के लिए गरम कर लिया है यानि कि अल्मोस्ट गुनगुना हो जाएगा गरम नहीं गुनगुना हो जाएगा और ज अगर आपको कब्स की परिशानी होती है यानि कि अपको कॉंस्टिपेशन है तो आप इस पूरे मिश्र को पी भी सकते हैं जिहां और इसको रेगिलर्ली और बहुत लंबे अर्से के इस्तमाल नहीं करते हैं आप युनों हफते में दो बार या तीन बार आप इसका सेवन कर लिए अगर इस अफिशिंगे तो अफिशिंगे जब आप रिमेडी कर रहे है तब ही और इस लिए उशिपेशन गट साफ होगा तो सकी बीक्लियर होगी बाल अच्षे होगे अनडव एपर ली तो इसमे आपको लेया है एक बड़ा चंब चाश्यो ऑट लिया या तो आपक और जो होता है वो जम जाता है इसलिए गरम पानी से साबुन के पानी से अच्छे से वाश करनी पड़ेगी आपको पोस्ट अप्लिकेशन पहले बता रहे हो कि अच्छे से कीचेगा तो यहां पर मैं ले लिया है दूद दूद में लिया है एक चमच कास्टरोई और इसको आपसिलूटली बालों को सुल्जाना है यहां पर आपके पास चॉइस नहीं है आपको बात सुल्जाने ही पड़ेंगे पार्टिशन कर लीजे और इसके बाद रेडी हो जाईए अप्लिकेशन के लिए क्या करना है आप इस प्री बॉटल को आपनी जो मांग निका लिए व इसकोई है तो बताईए नहीं एक गजब का क्लेंजर है आप बाकी के बहुत सारे फालतु प्रॉड़्स परोड्ट्टेंस मिलते है इसकां मिलक में पर्ड्रोडर करते हैं और प्रोटीन मांस्क के लिए क्या और माजिक कर सकता ही यह आप सभी जानते हैं इसलिए मिलक को ज तो clean तो आपका scalp हो ही रहा है लेकिन साथ साथ protein content की वज़े से आपकी roots nourishment पा रही है हो रहा है ना magic? एक पंथ दो काज हो रहे हैं और आपके बाल बहुत अच्छे हो रही है castor oil, do I need to say anything about it? मैं बहुत सारी remedies castor oil से related आपके साथ शेयर कर चके हूँ castor oil इतना potent है आपके बालों को grow करने के लिए कि अगर आपके eyebrows में बाल नहीं है तो आप वहाँ पर castor oil का application कर सकते हैं to all the boys out there अगर आपके डाडी में कहीं कहीं पर बाल नहीं है तो आप castor oil कर सकते हैं and you can have your you know whatever it is जो भी आप चाहते हैं the density जो गर्थ अपने बालों में आप देखना चाहते हैं आपको definitely मिलेगी castor oil is that potent आप चाहें तो इसके बारे में पढ़ सकते हैं do not believe मैंने तो साफ बोला वहाँ मेरी बातों पर विश्वास करने की कते हावशकता नहीं है पढ़िए इसके बारे में खुद देखिए जब आपको potency का बता चलेगा तो आप और beautifully इसका application करेंगे पुरे विश्वास के साथ application करेंगे और वो ज़्यादा results बहर करेगा believe me don't believe me मतलब whatever जो भी है मतलब की believe in the remedy and do it for yourself इत्मिनान से रूट्स पर application कर लेने के बाद अपने सारे की सारे बालों को इक तरफ कर लीजिए और अच्छे से अपनी लेंथ पर भी spray कर लीजिए देखिए it is going to be a little bit time consuming अगर आपके पास patience है तो spray से कीजिए नहीं है तो बालों को upside down करके मतलब ले लीजिए और उसमें अच्छे से अपनी लेंस को भी डिप कर लीजिए क्यूंकि आपकी लेंस को भी वो moisture चाहिए वो cleanliness चाहिए वो पूरा का पूरा protein content चाहिए जो की वहा अच्छा सा बन अपने बालों में लगा लीजिए कंगी करने के गुस्ताखी आप इस वक्त नहीं करना चाहेंगे कास्टर ओल है काफी थिक होता है अगर सिरफ कास्टर अप्लिकेशन करेंगे तो आदे से जादा बाल तो वैसी स्वहा हो जाने है इस तरीके से आप कास्टर आपको ज्यादा देर तक नहीं रखना है नहाने से मातर एक से दो घंटे पहले आप इसको अपने बालों में रहने दीजिए इतना वक्त सफिशंट है ताकि ये दोनों को ये दोने जो ब्लेंड है या पके रूट्स पर काम कर सके आपके बालों को वो नरिश्मेंट दे सके और इसके बाद हफते में एक बार देखिए मैं आपको अप्लिकेशन हफते में तीन दिन बोला है या अगर कम करना है तो दो बार कीजिए लेकिन हफते में एक बार आप होट ताल अपने बालों में लगाए ये इस गोई टो बी स्पा की तरह हो जाएगा लेकिन आपके कर लेंगे नॉर्मल चैंपू जो आप करते हैं कंडिशन के लिए मैं कभी भी नहीं बोलते हूं कि आप लगाए इस नॉट फियो है बट मैंने सिरफ शैंपू किया है और आप देख सकते हैं कि बहतरीन रिजल्ट्स हैं बट यहां पर रिजल्स तो ओविजल्ट्स तो ओव स्काल्प इस एकुल तो हेल्दी ग्रोथ और इस अप्लिकेशन से आपका स्काल्प ना सिर्फ क्लीन हो रहा है बल्कि वो नॉरिष्मेंट वो खाद उनको मिल रही है इस वज़े से वो बहुत अच्छे से ग्रोग करेंगे नाव आंसरीं फ्यों क्वेस्ट्ट्स अरां देम और इस ओन आव कर सकते हैं या बात कर सकते हैं अब बच्चों के बालों में के जिये ऑटी बालों में कीजिये गल्स बट्याज सब कर सकते हैं कोई परेशानी नहीं है consumption की अगर हम बात करें कि कौन-कौन पी सकता है pregnant ladies and feeding mothers you cannot consume it लेकिन बाकी सभी लोग हफते में 2-3 बार absolutely ले सकते हैं if you are not allergic to seeds yeah so you have to be like very very particular about consumption that's all बाकी application कोई भी कर सकता है growth सभी की होगी and you will have wonderful results for yourself I promise you I hope आपको ये application अच्छे से समझ में आ गया है इसकी potency इसकी ताकत समझ में आ चुकी है अब आप इसको thoughtfully अपने ले इस्तमाल कर सकते हैं और बहतरीन growth अपने ले कर सकते हैं जल्दी से एक before वाली picture क्लिक कर लीजिए I am pretty sure कि एक महीने बाद आप बोलेंगे कि क्या ग्रोथ हुई है प्रेडना पहले क्यों ने बताया बताएंगे बई ग्राजुली सारी चीज़े आपको बता रहे हैं और आप लोगों के जो रिजाल्स हैं बलीव मी इतना मजा आ रहा है ना दिखके बस आते रहने दीजिए यू केन मेल मी, मैं सारी इंफिमेशन इहां स्क्रीम पर आपको दे दूंगी आपको दे दूंगी एम वेटिंग फुर गजब के रिजल्स लेवलाटर्स तो आपके मिली रहे हैं थांक यू सो वेरी मुच तब तक के लिए खुश रहिए मस्कुराते रहिए पीती पेडना के चानल से जुड़े रहिए I love you all, take really good care of yourself लाइक किये बिना बिल्कुल नहीं जाना, okay